अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ blinds क्लीन करने की बहुत ही इजी सी tipsandtricks share करूंगी। ये मेरे किचन की विंडो है और ये blinds जो हैं इन, इनके ऊपर काफ़ी ग्रीस और डर्ट वगैरह जम चुका है। चूँकि किचन में हर वक्त ऑयल से कुकिंग होती है तो ऑयल उड़ता भी है और उड़ के जैसे हर चीज़ के ऊपर चिपकता है, इन blinds के ऊपर भी काफ़ी हद तक चिपक चुका है। और जब फिर उसके ऊपर डस्ट पड़ती है तो ये बहुत ही ग्रीसी से हो चुके हैं। अब इनको क्लीन करना काफ़ी मुश्किल है, या तो एक एक स्ट्रिप को पकड़ के मैं इसको क्लीन करूं या फिर कोई ऐसी तरकीब लगाऊं कि ये बहुत ही आसानी के साथ क्लीन हो जाएं। तो चलिए देखिए कि मैंने आज इनको किस तरह बहुत ही आसानी के साथ क्लीन कर लिया। डस्ट आप देख सकते हैं और ग्रीस भी देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा ग्रीस इसके ऊपर चिपकी हुई है। देखने में इसमें चिपचिपाहट फ़ील हो रही है कि इसके ऊपर काफ़ी ये ग्रीसी हो चुकी हैं। ये आप ओवरऑल देख सकते हैं। तो इसके लिए मैंने एक लिक्विड तैयार किया है। सबसे पहले मैंने एक जार लिया है और उसके अंदर एक कप पानी डाला है। साथ में मैं डिश वॉश लिक्विड ऐड करूँगी ग्रीस को किल करने के लिए। Two tablespoon dish wash liquid इसमें ऐड कर लिया है मैंने। ये देखिए, इस चम्मच को इसी में अच्छी तरह से घुमा देंगे ताकि जो इसके अंदर डिश वॉश लिक्विड लगा हुआ है वो भी अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो जाए। अब इसको मज़ीद स्ट्रॉन्ग करने के लिए इसमें मैं वाइट विनेगर यानी सफ़ेद सिरका भी ऐड करूँगी। इससे जो ग्रीस है वो बहुत ही आसानी से किल हो जाती है और जो डिश वॉश लिक्विड है इससे मज़ीद स्ट्रॉन्ग हो जाता है। टू टेबल स्पून मैंने वाइट विनेगर भी ऐड कर दिया इसमें। अब ये जो लिक्विड हमने तैयार किया है इसको एक स्प्रे बोतल में डालेंगे ताकि ये blinds के ऊपर मैं अच्छी तरह से स्प्रे कर दूं और मुझे एक एक को इसके ऊपर अप्लाई ना करना पड़े, एक एक उसकी स्ट्रिप के ऊपर इसको ना ख़ुद से हाथ से अप्लाई ना करना पड़े। अब ये लिक्विड जो रेडी हो चुका है स्प्रे बोतल के साथ मैं इसके ऊपर स्प्रे कर दूँगी। अब इसका ये फ़ायदा भी हुआ था कि ये पीछे जो ग्लास है उसके ऊपर भी ये लिक्विड स्प्रे हो गया था और उसको भी ज़रा सा पोंछने से बहुत ही ज़बरदस्त वो भी क्लीन हो गया था। अच्छी तरह से इनको गीला कर दिया था, जैसे पानी से तर करते हैं इस तरह से अच्छी तरह से ये गीले हो गए थे और जो ग्रीस है वो बहुत ही सॉफ्ट हो गया था। देखिए तमाम हिस्सों पे इक्वल मैंने इसको स्प्रे किया था। और अब मैंने ये चिमटा लिया है और साथ में मैं ये दो स्पॉन्ज ले रही हूँ जिसके साथ हम बर्तन वॉश करते हैं। इसके अंदर कटर से कट लगा के भी हम इसको लगा सकते हैं, लेकिन वो ट्रिक मैं पहले अप्लाई कर चुकी हूँ एक दो दफ़ा, उससे ये गिर जाता है स्पॉन्ज जब इस पर थोड़ा सा प्रेशर पड़ता है। तो इस तरह रबड़ बैंड के साथ मैंने टाइट कर लिया। अब ये अपनी जगह से हिलेंगे भी नहीं और ये आसानी के साथ क्लीन कर देंगे। अब ये दो दो स्ट्रिप मैंने पकड़ी और इस तरह से इसको जिस तरह पोंछते हैं अच्छी तरह से दबा के तो पोंछते गए। ये ऊपर से भी साफ़ हो गया और नीचे से भी, दोनों स्पॉन्जेस के अंदर ये स्ट्रिप्स आ गई थी और ये इजीली इसको दो दो को या तीन तीन को पकड़ के इजीली ये क्लीन हो जाता है। ये आप देख सकते हैं। अगर ये blinds आपके अप टू डाउन हो तो भी आप इसी तरह से दो दो स्ट्रिप्स को पकड़ के ऊपर से नीचे की तरफ इसको क्लीन कर सकते हैं। अब ये दरमियान में से बाइंड हुई हुई थी, इसलिए इसको पकड़ने में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही थी। साइडों वाले हिस्से अलग से किए थे और सेंटर वाला हिस्सा अलग से। आप ये देख सकते हैं स्पॉन्ज भी काफ़ी डर्टी हो गए थे। ऊपर वाले हिस्से को भी मैंने ऐसे ही क्लीन किया था। और ये आप साफ़ सुथरी विंडो देख सकते हैं। ग्लास भी मैंने पोंछ के साफ़ कर लिया था और ये blinds भी बहुत ही अच्छी तरह से क्लीन हो गए थे। इसकी ग्रीस जो है बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी, डर्ट भी ख़त्म हो चुकी थी। उम्मीद है ये टिप्स आपको पसंद आई होंगी। वीडियो को लाइक करें।